बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। Welcome back to IT Smart Support. उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अच्छा, आज मैं जिस टॉपिक पे आपसे बात करने लगा हूँ वो बहुत ही यूज़फुल होगा आप सबके लिए। ऐसी ऐसी स्मार्ट टिप्स मैं आपके पास लेके आया हूँ आज, क्योंकि चैनल ही हमारा जो है वो स्मार्ट सपोर्ट है, तो इसलिए फिर मैं स्मार्ट चीज़ें इसीलिए आपके सामने लेके आता हूँ ताकि आपके जो डेली जो यूज़ जो आप चीज़ें करते हैं आप उसमें आपको जो यूसेज बेहतरी हो, उसमें सिस्टम यूज़ करने में आपको प्रॉब्लम ना हो, आप शॉर्ट वे सोल्यूशन के साथ स्मार्ट तरीके के साथ सिस्टम को यूज़ करें। तो आज की जो मेरी वीडियो है वो है जी स्मार्ट तरीके से विंडो 10 को कैसे आप यूज़ कर सकते हैं, ऑपरेट कर सकते हैं। इस तरह के यूज़फुल ट्रिक्स मैं आपके पास लेके आया हूँ जो आपको डेली जो आपकी जो यूजेज होती है, जो वर्किंग होती है, वो आपकी स्मार्ट बना देगी। तो जिनको ऑलरेडी जो विंडो 10 को लाइक करते हैं उनके लिए तो और भी वो विंडो को ज़्यादा पसंद करना शुरू कर देंगे, क्योंकि विंडो 10 के अंदर ऐसे ऐसे फीचर हैं जो आपको भी पता नहीं है। मैं तकरीबन कोई 10 के करीब आपको बताऊंगा या उससे ज़्यादा भी मेरी कोशिश है कि आपके साथ शेयर करूं, वो डिपेंड करता है कि वीडियो कितनी लंबी होती है। अच्छा, तो शुरू करते हैं जी आ, अपना आ, वीडियो का लेक्चर। प्रैक्टिकल, सारा प्रैक्टिकल है, तो प्रैक्टिकल मैं आपको स्क्रीन पे लेके जाऊंगा, Laptop पे लेके जाऊंगा, वहाँ पे आपको बताऊंगा। नोट कर लीजिएगा सारी कीज़, क्योंकि आज की जितनी भी हैं तकरीबन ये कोई शॉर्ट कीज़ हैं विंडो की, जो वो बहुत कम लोगों को पता होता है कि किस तरह से हमने यूज़ करना है विंडो को स्मार्ट तरीके के साथ। तो नए आने वाले दोस्तों को गुजारिश है कि प्लीज़ वो चैनल को Subscribe कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस कर दें तो कि नई आने वाली नोटिफिकेशन आप तक बआसानी पहुंच सकें। तो चलते हैं जी अपनी Laptop की स्क्रीन के ऊपर, वहाँ मैं आपको दिखाता हूँ कि किस तरह से हम अपनी रोज़मर्रा की जो यूजेज, जो Laptop की, सिस्टम की, डेस्कटॉप की, विंडो 10 के हवाले से हैं, ये सारी विंडो 10 के ऊपर है, इसलिए विंडो 10 के ऊपर ही आप अप्लाई कीजिएगा तो आपके लिए ज़्यादा यूज़फुल होगा। चलें जी, let's go.
सबसे पहला ट्रिक है कॉपी और पेस्ट का। अच्छा, कॉपी और पेस्ट के अंदर आप कंट्रोल सी करें तो अब आप करते हैं तो एक ही दफ़ा कॉपी होती है। अगर आप दोबारा इसकी कोई चीज़ कॉपी करें तो पहले की हुई कॉपी ख़त्म हो जाती है। तो उसके लिए आप क्या करें, विंडो प्लस we करें आप, आपके पास ये एक पॉपअप शुरू होगा, इसको आपने ओके कर देना। अब आप क्या करें, यहाँ से कोई भी चीज़ कॉपी करें। ये देखिए मैं आपके सामने एक कॉपी कर रहा हूँ, एक दफ़ा मैंने कॉपी किया इसको। अब मैं कोई और चीज़ यहाँ से नीचे आके एक्सपोर्ट लॉकडाउन किया, मैंने कॉपी किया, फिर मैं एक और कॉपी करता हूँ, एक और कॉपी की, मैंने इसी तरह तीन चार कॉपीज़ कर ली। अब क्या होगा, मैं अपने नोटपैड में जाकर कंट्रोल अब वी करूँगा तो क्या हुआ, एक ही जो लास्ट मेरी जो मैंने कॉपी की थी वो मेरे सामने आ गई। अब अगर आप विंडो वी करेंगे तो देखें क्या ट्रिक आपके सामने आएगा। विंडो वी करते ही आपके सामने एक क्लिप बोर्ड शो हो जाएगा और जितनी भी आपने कॉपीज़ की हुई थी वो सारी की सारी आपके सामने शो हो गई। आप उसमें से जो सी मर्ज़ी आप उसके पास वी करें और वो आपके पास शो हो जाएगी। अब इसी तरह दिन भर में जितना भी आपने काम किया वो सारा आपने कॉपी करते रहे और वो घंटे बाद, डेढ़ घंटे बाद जब आपने दोबारा विंडो वी करेंगे तो आपके सामने ये आ जाएगा। उसके बाद क्लिप बोर्ड में चले जाएँ, यहाँ पे सिंक एरो डिवाइसेस को ऑन कर दें। सिंक नो माइक्रोसॉफ्ट की जितनी भी आपकी कोई फ़ोन, टैबलेट या Laptop आपका मौजूद है आपके पास, वो तमाम की जितनी भी आपने जो एक्टिविटी परफॉर्म की होगी वो सारी की सारी आपकी यहाँ पे शो होती जाएगी। आपको पता चलता जाएगा कि आपकी कौन सी चीज़ कॉपी हुई हुई है, कौन सी पेस्ट हो रही है। तो ये एक बड़ी यूज़फुल सी टिप थी जो नॉर्मल नहीं पता होती। बल्कि एक और चीज़ थी मैं आपको बताना भूल गया हूँ। अगर आप यहाँ पे देखेंगे जो जितनी भी चीज़ें मेरे पास मैंने कॉपी की हैं, मैंने शो हो रही हैं, जब अगर आप सिस्टम को शट डाउन कर देंगे या लाइट की वजह से अगर सिस्टम बंद हो जाएगा तो ये आपकी तमाम चीज़ें रिमूव हो जाएंगी। तो इसके लिए आप यहाँ पे क्लिक करें, उसको पिन कर दें। तो पिन करने के बाद अगर आप ऑन ऑफ भी करेंगे सिस्टम तो जब आप विंडो we दोबारा करेंगे तो ये ऐसे ही रहेगा। दूसरी टिप है आपकी नाइट मोड की। नाइट मोड में क्या है जी, नाइट मोड में आपके रात के टाइम अगर आप डेट नाइट में अगर आप सिस्टम चलाते हैं तो ब्लू लाइट आप इसकी ऑन कर लें, तो उनसे क्या होता है कि ब्लू लाइट से आंखें जो आई वो उसमें अफेक्ट नहीं होता अंधेरे के अंदर। तो उसके लिए सिंपल आप मैसेज में जाएं, नोटिफिकेशन ओपन करें, यहाँ पे यहाँ पे इसको एक्सपेंड करके यहाँ पे इसको नाइट मोड पे लगा दें तो ये ब्लू स्क्रीन जो है ये आपकी शो हो जाएगी। तो यहाँ पे आपने एक और सेटिंग में जाके इसकी आप अपनी मर्ज़ी से इसकी जो रेजोल्यूशन वगैरह जो भी है वो आप कर सकते हैं। इसका टाइम स्केड्यूल भी लगा सकते हैं अपनी मर्ज़ी से, किस टाइम पे आके आप ये नाइट विजन में कन्वर्ट हो जाए और कब ये ऑटोमेटिकली डे मोड में चली जाए। अच्छा जी, उसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि ये देखें मैंने यहाँ पे कुछ तीन से चार चीज़ें ओपन की। मैं आपको ये ओपन करके नहीं दिखा रहा, इसमें भी एक मैं चीज़ आपको दिखाता हूँ कि इसके अंदर एक ऑप्शन है जिसको हम कहते हैं मल्टी डेस्कटॉप। इसमें आप विंडो टैप करें तो आपके पास एक ऑप्शन आएगी न्यू डेस्कटॉप। इसी तरह आप तीन से चार डेस्कटॉप बना लें अपने पास। जैसे कि मैंने कोई पाँच छः या एक्सेल की फ़ाइल या वर्ड की फ़ाइल ओपन की हुई है तो आप अपनी हर डेस्कटॉप के ऊपर अपनी चीज़ें आप सेव कर लें। मतलब जैसे आप वर्ड की एक बना लें डेस्कटॉप, एक एक्सेल का बना लें और मल्टीपल डेस्कटॉप आप बना लें अपनी मर्ज़ी जैसे आपका दिल करे। तो आप उसको क्या करें, आप उसको जब जिस भी डेस्कटॉप को आप ओपन करेंगे तो आपको वो वाली चीज़ें आपके सामने आ जाएंगी। इसकी ए, इसकी एक शॉर्ट की भी है, वो मैं वो भी मैं आपको बता देता हूँ। एक तो उसके विंडो टैब करेंगे तो आ जाएगा, आल्ट टैब के साथ एक शॉर्ट की ये है कि आप कंट्रोल विंडो का बटन और एरो की के साथ भी मूव करेंगे लेफ़्ट राइट तो भी ये मूव करना शुरू कर देगा। अब मैं जी इसकी वॉइस कमांड, वॉइस कमांड का मतलब है कि आप कोई बोलेंगे तो सिस्टम खुद ही ऑटोमेटिक टाइप करना शुरू कर देगा। इसमें क्या है कि मैं नोटपैड ओपन करता हूँ, यहाँ पे मैं करता हूँ विंडो एच, ठीक है जी, विंडो एच मैंने किया, यहाँ से मैं इसकी स्पीच को ऑन कर दूँगा। अब मैं जो भी दोबारा अगेन करूँगा विंडो एच तो क्या होगा, इसका स्पीच मोड ऑन हो जाएगा। मैं जो भी अभी बोलूँगा तो वो सारी चीज़ें यहाँ पे सिस्टम में देखना लिखे लिखती जा रही है। हेलो फ्रेंड वन टू थ्री, ठीक है। अब ये ज़्यादातर यूज़फुल है इंग्लिश के लिए। अब इंग्लिश जितनी भी है उसके ऊपर तो आप इसको चलाएंगे तो वो बड़ी आसानी से करता है। उर्दू का मैंने भी एक्सपेरिमेंट नहीं किया, आप लोग उर्दू में करके आप मुझे बताइएगा कमेंट सेक्शन में कि आपकी कैसा एक्सपीरियंस रहा आपका। चलें इसको छोड़ें, अब आगे चलते हैं। देखें मैंने अभी क्या किया, मैं सिस्टम मैं ज़्यादातर डार्क मोड यूज़ करता हूँ सिस्टम का, क्योंकि रात के टाइम अगर काम करना हो तो ब्राइटनेस बहुत ज़्यादा होती है, तो इस वजह से फिर मैं डार्क मोड यूज़ करता हूँ। आप सेटिंग में जाएँ, पर्सनलाइजेशन में जाएँ, उसके बाद आप कलर में जाएँ, यहाँ पे आपने अपने इसकी डार्क मोड की लाइट को सेलेक्ट कर दें, आपका पूरे का पूरा सिस्टम जो है वो ब्लैक में कन्वर्ट हो जाएगा, डार्क मोड में चला जाएगा। इससे क्या होगा, एक तो बैटरी की टाइमिंग आपकी ज़्यादा हो जाएगी और दूसरे नंबर पे ये आपकी आँखों में अफेक्ट भी नहीं होगा। लेकिन ये उस सूरत में आपका एक्टिव होगा जब आपकी विंडो एक्टिव होगी। एक्टिवेट विंडो के ऊपर ये वाली ऑप्शन होती है, दूसरी विंडोज़ पे नहीं होती। अब मैं आपको एक ट्रिक बड़ा यूज़फुल बताने लगा हूँ, window shift shift S. Window shift S से क्या होता है कि जैसे स्निपिंग टूल एक ऑप्शन विंडो के अंदर होती है कि आप स्क्रीनशॉट ले लेते हैं या आप या स्क्रीनशॉट लेना हो तो आपको दिक्कत होती है कि आप किस तरह से लेंगे, तो इसके लिए ये एक बड़ा यूज़फुल सा टूल है। इसको आप विंडो शिफ्ट एस करेंगे तो ये आपको देखें दो तीन तरह के ऑप्शन आ गए हैं। पहली मैंने ऑप्शन दिखाई थी उसमें ड्रैग एंड ड्रॉप की ऑप्शन है। दूसरी में क्या होता है कि जो जहाँ पे माउस आप जिस सर्कल पे लेके जाएंगे, दो विंडोज़ ओपन सामने फ्रंट पे होगी, अगर उसका आपने लेना हो तो मैं यहाँ पे रख के क्लिक करूँगा तो ये फ्रंट जो भी ओपन है फाइल इसका कि वो ऑटो स्क्रीनशॉट ले लेगा और नोटिफिकेशन में चला जाएगा। दोबारा करता हूँ विंडो शिफ्ट एस। अब ये देखें ये तो तीसरी ऑप्शन है, ये रिकॉर्डिंग की है, दस सेकंड की रिकॉर्डिंग की ये वीडियो बना देगा जैसे कैमरे से बनती है।
ये देखें ये बन गई। इसका नोटिफिकेशन में इसका नोटिफिकेशन नोटिफिकेशन एरिया में नोटिफिकेशन भी आ गया। अब इसको मैं एडिट भी कर सकता हूँ। इसको मैं अपनी मर्ज़ी से, जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल मैं ऐसे कहता हूँ जी इसको अंडरलाइन कर दो, मैं इसको अंडरलाइन कर देता हूँ। तो इसको उसके बाद अपनी मर्ज़ी जो आपने एडिट करना हो, जिस तरह से आपने अपनी करना हो, आप बस करने के बाद इसको कंट्रोल एस करें और सेव की ऑप्शन आ जाएगी और सेव करें। और बाद ये एक बड़ा मज़ेदार सा ये है जी स्मार्ट ट्रिक। इतनी सारी जब फाइल्स ओपन हो तो इनको मिनिमाइज़ करने में बहुत सारा टाइम लगता है। तो सिंपल आपने क्या करना है, जो सबसे ऊपर जो फाइल आपको नज़र आ रही है उसको आपने शेक करना है और देखें तमाम की तमाम फाइल ऑटोमेटिकली मिनिमाइज़ हो गई, क्लोज़ नहीं हुई, ये मिनिमाइज़ हो गई हैं सभी की सभी। अब हम चलते हैं क्लॉक की तरफ, अलार्म की तरफ। विंडो टेन के अंदर अलार्म का भी एक बड़ा अच्छा फीचर है। आप इधर जाएं अपने सिस्टम में, यहाँ पे अलार्म को सर्च करें, अलार्म एंड क्लॉक, तो आपके सामने ये आ जाएगा। आप यहाँ पे अलार्म लगा लें, जिस तरह जितने मर्ज़ी अलार्म लगाएं। टाइम जोन है इसके ऊपर, स्टॉप वॉच है, ये तमाम चीज़ें इसके अंदर मौजूद हैं। उसके बाद है इमोजी। इमोजी देखें, अब अक्सर वर्ड के अंदर या ईमेल टाइप करते हुए आपको इसकी ज़रूरत पड़ती है। विंडो प्लस डॉट का बटन प्रेस करें, इमोजी आपके सामने आ जाएंगे। इमोजी आप ऑन, इसमें जो भी करना हो आप कर लें, यूज़ कर लें। इसके बाद एक आखिरी ये है, सेटिंग में जाएं, उसके बाद इजी टू एक्सेस में जाएं और अपने माउस की कोई भी आप सेटिंग कर सकते हैं, उसका साइज़ बड़ा कर सकते हैं, स्मॉल कर सकते हैं, ऐसे कलरफुल बना सकते हैं, जैसे आपका दिल चाहे इसको कस्टमाइज़ करके आप इजीली इसको आप ज़रा अच्छे तरीके से यूज़ कर सकते हैं।
जी तो व्यूअर्स, कैसी लगी आपको ये ट्रिक्स? उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आई होगी। अगर तो आपको ये पहले से पता थी तो मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपको इनमें से कौन कौन सी ट्रिक ज़्यादा यूज़फुल लगी और कौन कौन सी आपके लिए न्यू थी। तो अभी एक पिक्चर आपके सामने आ रही है, इसमें आप देखें और भी बहुत सारी ट्रिक्स इसमें मौजूद हैं, आप इनको भी सेव कर लें और मुझे अप्लाई करने के बाद मुझे बताइएगा कि इसमें से कौन कौन सी आपको ज़्यादा अच्छी लगी। तो उम्मीद करता हूँ जी आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो Subscribe कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा और लोग अपने दोस्तों के साथ, फैमिलीज़ के साथ कुछ share भी कीजिएगा, क्योंकि नॉलेज आपको मैंने पहले भी बताया था कि काफ़ी दफ़ा बता चुका हूँ कि नॉलेज बांटने से बढ़ता है, कम नहीं होता। तो लें जी, यहाँ तक आज का टॉपिक ख़त्म होता है। नेक्स्ट वीडियो के साथ एक नई स्मार्ट थिंकिंग के साथ एक नई वीडियो के साथ आपके सामने पेश होऊंगा। तब तक के लिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।